नमस्कार दोस्तों, आज हम फिजिक्स का एक अध्याय पढ़ेंगे, भौतिकी का। आप इससे पहले तीन अध्याय भौतिकी के पढ़ चुके हैं। उनके नाम थे भौतिक जगत, यूनिट्स एंड मेजरमेंट, मेजरमेंट मापन के ऊपर आपने कुछ पढ़े, फिर उसके बाद एक सरल रेखा में गति पढ़ा। इससे पहले कक्षा नौ में भी आपने गति के ऊपर और लॉज ऑफ मोशंस के ऊपर, बल के ऊपर काफ़ी कुछ पढ़ा है। आप आज के अध्याय को उन्हीं अध्यायों की निरंतरता में देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ से याद हैं, आप, आप उनको समझ चुके हैं अच्छे से। और चूँकि हमारे पास सिर्फ चार एपिसोड का समय है, तो जो जहाँ पर रिपीट करेंगे वहाँ पर मैं थोड़ा सा फास्ट होऊंगा, थोड़ा सा तेज़ होऊंगा, और अदरवाइज़ मेरी कोशिश होगी कि आपको हर अध्याय, हर पॉइंट अच्छी तरह से मैं समझाने का प्रयास करूँ। इस अध्याय में मैं आपको थोड़ा सा रिव्यू करने के लिए मैं आपको याद दिलाऊं कि आपने क्या-क्या पढ़ा है। आपने पिछले अध्याय में और कक्षा नौ और दस, नौ में अच्छी तरह से पढ़ा था कि किसी सरल रेखा में अगर गति है किसी वस्तु की, किसी पिंड की, तो उसकी गति को का वर्णन करने के लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती थी। याद कीजिए कि वो पिंड कहाँ पर है, अगर वो चल रहा है तो उसमें कितना विस्थापन हुआ है और कितनी दूरी चला है। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि इन दोनों शब्दों में अंतर है, दूरी और विस्थापन में अंतर है। मैं अभी आपको और वर्णन करूंगा इसको जस्ट एक रिवाइज करने के लिए क्या अंतर है। उसके बाद आपने पढ़ा है वेग और चाल। वेग और चाल में भी फर्क है, दोनों चीज़ें एक, एक जैसी देखने में लगती हैं, सुनने में लगती हैं, पर इन दोनों के मायने अलग-अलग हैं। चाल मतलब कुल तय की गई दूरी डिवाइडेड बाय कुल कितना समय लगा, विस्थाप और वेग कितना विस्थापन हुआ और कितने समय में हुआ, तो उन दोनों का रेशियो वेग है। अभी हम उसका और चीज़ देखेंगे। त्वरण कि आपकी चाल या वेग कितनी गति से बढ़ रहा है, किस दर से बढ़ रहा है, उसको हम त्वरण कहते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल में आप पढ़ चुके हैं। और आपने सरल रेखा में पढ़ा था कि डायरेक्शन का जो बोध है वो आप पॉजिटिव, एक दिशा में पॉजिटिव और दूसरी दिशा में नेगेटिव ले लेते थे। अगर इस दिशा में कोई पार्टिकल चल रहा है तो उसको आप प्लस मानते थे, और अगर कोई पार्टिकल उसकी दूसरी विपरीत दिशा में चल रहा है तो उसको आप माइनस लेते थे। तो आप उससे बड़े कंफर्टेबल थे। तो एक गतियां थी ये, और इनमें आपने समझा। और आप याद कीजिए गति, गति क्या है, अंग्रेजी में कहते हैं मोशन। दोस्तों आप जरा अच्छी तरह से सुनिए, आप अलग-अलग पाठ्य पुस्तकों में इस बिंदु को अलग-अलग तरीके से पढ़ रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर हम अपने, अपने देश के हिसाब से और अपने देश में जो पाठ्य पुस्तकें हैं उसके हिसाब से मैं अब यहाँ पर आगे चलूँगा। और लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि गति, गति क्या है। अगर समय के साथ किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हो, तो हम उस वस्तु को गति में मानते हैं। इस परिभाषा में जरा ज़ोर दीजिए, अगर कोई वस्तु एक ही जगह पर है, मतलब समय के साथ उसकी अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, आप इसको क्या कहेंगे? विराम अवस्था। हमने, हम अपने अपनी पाठ्यपुस्तकों में किस तरह से बता रहे हैं कि गति की अवस्था वो है जिसमें कि वस्तु की स्थिति समय के आधार पर, समय के हिसाब से परिवर्तित हो, बदले। विरामावस्था क्या है? जिसमें कि किसी वस्तु की स्थिति समय के साथ ना बदले। कुछ पुस्तकों में आप देखेंगे विरामावस्था को भी गति की अवस्था कहा जाता है, कोई गलत नहीं है, क्योंकि शून्य, आप याद कीजिए जब आप गणित पढ़ते हैं तो शून्य भी एक संख्या है। तो अगर कोई वस्तु किसी समय के साथ उसका स्थान परिवर्तन नहीं हो रहा है तो उसकी चाल या उसका वेग ज़ीरो है। आप समझते हैं इस बात को। तो ये भी कई सारी पाठ्य पुस्तकें, कई सारे लेखक विरामावस्था को भी गति की अवस्था कहते हैं। तो इसे बिल्कुल भी आप कहीं परेशान ना हो, अलग-अलग लेखकों का अलग-अलग तरीके से लिखना होता है। हम जो पद्धति लेंगे उसमें विरामावस्था और गति की अवस्था को अलग-अलग रूप में लेंगे। हमारे हिसाब से पूरे ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षा में आप देखेंगे कि गति की अवस्था का अर्थ है जिसमें कि वस्तु की स्थिति समय के साथ बदल रही हो। तो अच्छा, अब ये पाथ लेंथ की बात आती है दोस्तों। तो पाथ लेंथ, मान लीजिए आपकी दूरी, आप यहाँ, आप एक इस दूरी पर हैं, ए पॉइंट पर हैं, आप ए पॉइंट पर हैं शुरू में, या आप हो या कोई पिंड हो और बी पॉइंट पर जाना है। मान लीजिए आपको अपने घर से अपने स्कूल में जाना है, तो आप सड़क के हिसाब से कोई भी रास्ता चुन सकते हैं। ये रास्ते जिस तरह से मैं ड्राइंग बना रहा हूँ उस तरह से कुछ भी हो सकते हैं, कई सारे रास्ते हो सकते हैं। तो इन सब रास्तों में अगर आप ध्यान दें तो एक रास्ते अगर इससे चल रहे हैं तो तय की गई दूरी ये होगी, इस रास्ते से तय की गई दूरी ये होगी, और इसी तरह से अन्य अन्य रास्तों पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे बिंदु ए से बिंदु बी पर जाने में तय की गई दूरियाँ अलग-अलग रास्तों पर अलग-अलग हैं। तो दूरियाँ तो अलग-अलग हैं, लेकिन विस्थापन क्या है? इन दोनों के बीच की दूरी, जो मिनिमम दूरी, जो न्यूनतम दूरी है बीच की, जो, जो कि सीधी रेखा से दर्शाई जाती है। ये इसको हम, ये पाथ लेंथ है दोस्तों, जिसको कि अंग्रेजी में हम पाथ लेंथ कहते हैं, हिंदी में इसे पथ दूरी कहते हैं या पथ लंबाई कहते हैं। यहाँ पर विस्थापन क्या है? मान लीजिए इस ये कोऑर्डिनेट है और इसको एक्स एक्सिस की दिशा में ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, तो जो विस्थापन है डेल्टा एक्स वो x two minus x one है, और ये इस पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं करेगा कि आपने ए बिंदु से बी बिंदु पर जाने में कौन सा मार्ग लिया। ये विस्थापन इस अवस्था पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं करेगा कि आपने कौन सा मार्ग चुना है। आप ए बिंदु से बी बिंदु पर जा रहे हैं, बस ये इंपॉर्टेंट है। और इन दोनों के बीच की जो स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस है, वो डिस्टेंस जो है आपकी विस्थापन है। और आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ये तय की गई दूरियाँ, ये दूरियाँ हमेशा ए बी से ज़्यादा हैं, मतलब पाथ लेंथ हमेशा इस डेल्टा विस्थापन से ज़्यादा है। और अगर सीधी सड़क है ए से बी पर, तब आपका विस्थापन और तय की गई दूरी बराबर होंगी। तो ये एक लिमिटिंग, एक सीमांत उदाहरण में आप ये कह सकते हैं कि पथ लंबाई या पथ दूरी या पाथ लेंथ डेल्टा एक्स विस्थापन से ज़्यादा हो सकता है या बराबर हो सकता है, उससे कम नहीं हो सकता, कभी भी कम नहीं हो सकता, ये ध्यान दीजिए, नेवर। अब समान गति, समान गति का अर्थ क्या है कि जब आप की चाल पूरे तय करे हुए रास्ते पर बराबर है, हर समय आपकी चाल बराबर है। दोस्तों आप याद कीजिए, मैं जब मैं हम पहला अध्याय पढ़ा रहे थे तो उसमें हमने कुछ विचारों पर बात की थी कि भौतिक भाषा को किस तरह से पढ़ा जाता है। तो एडि कुछ हमने यूनिफिकेशन की बात की थी, कुछ हमने रिडक्शनलिज्म की बात की थी, और उसी के बाद में हमने सन्निकटन या जिसे अप्रोक्सीमेशन कहते हैं उस पर बात की थी। और हमने बात की थी, बहुत डिटेल में बात की थी कि ये अप्रोक्सीमेशन या सन्निकटन ये भौतिक समझने की, भौतिक के नियमों और भौतिक की अवधारणाओं को समझने में बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है। यहाँ पर मैं समान गति की बात कर रहा हूँ। आप अपने निजी जिंदगी में जाइए, आप रोजाना कुछ ना कुछ दूरियाँ तय करते हैं, क्या कभी भी थोड़ी सी देर को भी आपने महसूस किया है कि आपकी गति जो है समान है? शायद कभी नहीं, कभी भी नहीं किया होगा। आप जब वस्तुएँ चलती हैं, कार क्या हमेशा, जिस कार में या जिस स्कूटर में आप हैं, क्या वो हमेशा एक बराबर गति से चलते हैं? उनका स्पीडोमीटर बदलता ही है। तो लेकिन तब भी हम इस पूरे के पूरे प्रोसीजर को समझने के लिए अलग-अलग तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं और समान गति या जिसमें गतियां बदल रही हैं, इस तरह से हम अलग-अलग तरीके से उनकी अवधारणाओं को पढ़ते हैं। हम दोस्तों बहुत डिटेल में इन सब चीज़ों को करेंगे इस अध्याय में भी और इससे आगे आने वाले अध्याय में भी, जिसमें कि हम आ, बल के बारे में बात करेंगे और लॉज ऑफ मोशन मतलब गति के नियमों के बारे में बात करेंगे। उस सब में आप बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे। तो अभी मैं इसको से थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए आगे बढ़ता हूँ और यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने वर्ड शब्द लिखा है औसत वेग या औसत चाल। औसत चाल क्या है दोस्तों?
किसी समय डेल्टा टी टाइम में तय की गई दूरी डिवाइडेड बाई इसमें लगा हुआ कुल समय। आप इस उदाहरण में जाइए, आप इस उदाहरण में जाइए, देख रहे हैं आप कि इन सब में तय की गई दूरियाँ अलग अलग हैं। हो सकता है कि इन सब में बराबर बराबर समय लगाओ, चाहे मैं इस रास्ते से जाऊँ, चाहे मैं इस रास्ते से जाऊँ, चाहे इस रास्ते से जाऊँ, चाहे इस रास्ते से जाऊँ। हो सकता है ऐसा कि सब में बराबर समय लगा है। तो अब आप जरा थोड़ा सा अपने दिमाग में दौड़ाइए दोस्तों कि किस अवस्था में चाल ज़्यादा थी, किस अवस्था में चाल ज़्यादा थी और किस अवस्था में चाल कम है, जिसमें हमने ज़्यादा दूरी तय की है और बराबर समय लगा है। तो बहुत ही सीधा सा आपका उत्तर होगा कि जिसमें हमने ज़्यादा दूरी तय की है और समान समय लगा है तो वहाँ पर हमारी चाल ज़्यादा रही होगी, तभी हमने कम समय में उतनी ही दूरी को तय कर लिया। और जिसमें सबसे जो रास्ता सबसे छोटा था और समय उतना ही लगा था, तो उस रास्ते को तय करने में हमारी चाल सबसे कम थी। ये बहुत साधारण से निष्कर्ष है, इसमें कोई कोई दुभाषा की बात ज़रूरत नहीं है और आपने इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से पढ़ा है। जी, औसत चाल को आपने देखा कि total path length covered by total time taken is, ये आपकी औसत चाल है, कुल कितना समय लगा। और इसके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं कि औसत चाल किस तरह से हम कैलकुलेट करनी है। अब हम करते हैं औसत वेग पर आते हैं। अब औसत वेग पर देखिए, शुरू का बिंदु ये है, आखिरी बिंदु ये है बी, और इसके बीच में जो न्यूनतम दूरी है वो ए बी है, मतलब x two minus x one A B. तो दूरी तो हमेशा, ये जो विस्थापन है वो फिक्स्ड है, तो delta x by delta t. अब एक्स टी ग्राफ, चाहे अब आप इस रास्ते से जाएं, इस रास्ते से जाएं, इस रास्ते से जाएं, इस रास्ते से जाएं, डेल्टा एक्स हर रास्ते में बराबर होगा। अब चूंकि हमने जो उदाहरण दिया है, इस उदाहरण में कहा है कि किसी भी रास्ते से जाने पर सभी रास्तों में बराबर समय लग रहा है, बिल्कुल बराबर का, तो वेग जो औसत वेग है वो हर रास्ते पर बराबर होगा, क्योंकि विस्थापन हर स्थिति में बराबर है, समान है, समय बराबर है, तो delta x by delta t समान हुआ, तो ये औसत वेग एक ही उसका मान है। औसत चाल आपने देखा कि इस उदाहरण में औसत चाल रास्ता बदलने पर औसत चाल भिन्न भिन्न हो सकती है, हालांकि समय तो उस दूरी को तय करने में जितना समय है वो हर स्थिति में बराबर है। तो औसत चाल तो भिन्न भिन्न हो सकती है, लेकिन औसत वेग एक ही होगा, क्योंकि वेग की अवधारणा क्यों है? क्योंकि वो विस्थापन पर निर्भर करता है, और विस्थापन मार्ग पर निर्भर नहीं करता, बल्कि शुरुआती पोजीशन, प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति पर ही निर्भर करता है और उनके बीच में जो न्यूनतम दूरी है उन पर निर्भर करता है। तो औसत वेग और औसत चाल की अवधारणा को आप समझ चुके होंगे। अब तात्क्षणिक वेग आपने पढ़ा होगा, तात्क्षणिक वेग। देखिए हम औसत वेग की बात कर रहे हैं। अब औसत वेग तो एक लंबे समय के बीच में हुआ और नाम से ही जाहिर होता है औसत, मतलब जहाँ पर कि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा लंबा समय है और उसमें पूरे समय में आप पूरी उसका वेग देख रहे हैं, पूरी प्रॉपर्टी देख रहे हैं, पूरा उसका गुणधर्म देख रहे हैं। तात्क्षणिक वेग, इसे अंग्रेजी में हम इंस्टेंटेनियस स्पीड वेलोसिटी कहते हैं। इंस्टेंटेनियस, तात्क्षणिक, मतलब एक पल पर क्या क्या उसका वेग होगा, वो कैसे निकालते हैं। जबकि डेल्टा टी, ये जो टाइम डेल्टा टी है ना दोस्तों, ये जो टाइम है डेल्टा टी, अगर ये बहुत छोटा हो जाए जीरो की तरफ, नेग्लिजिबली स्मॉल, एक बार फिर से आप ध्यान, आपको मैं याद दिलाऊं, यहाँ पर भी सन्निकटन या अप्रोक्सीमेशन की अवधारणा है। आप देखिए delta t tending to zero, delta t is tending to zero, इस पर ध्यान दीजिए, ये जीरो नहीं है, delta t is equal to zero नहीं लिखा है मैंने, यहाँ डेल्टा टी जीरो की तरफ अग्रसर है, मतलब उसका मान बहुत छोटा है। तो इतने टाइम पर जो उसकी, जो उस वस्तु का या पिंड का वेग होगा, उस वेग को हम तात्क्षणिक वेग कहते हैं या इंस्टेंटेनियस वेग। और भौतिकी की भाषा में एक तात्क्षणिक वेग को ही एक समय पर उसका वेग कहते हैं। इसी तरह से हम त्वरण को देखते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि जब डेल्टा टी समय बहुत कम है दो पूरी गति के दरमियान, तो वेलोसिटी लिमिट, ये एवरेज वेलोसिटी है, एवरेज वेलोसिटी जब delta t tends to zero, मैंने अभी पिछली स्लाइड में क्या बताया था, तात्क्षणिक वेग, और उसी को ही हम एट टाइम टी वेग कहेंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं limit delta t tends to zero, delta x, delta x क्या है, विस्थापन, x two minus x one by delta t. तो आपने पिछले अध्याय में कैलकुलस थोड़ा सा व्यकलन पढ़ा होगा और वहाँ पर आपने देखा होगा कि जब हम delta t tends to zero होता है तब ये जो रेशियोज हैं उनको हम डिफरेंशियल के टर्म्स में लिख सकते हैं और डिफरेंशियल के टर्म्स में या अवकलन के टर्म्स में लिख सकते हैं, तो d x by d t कहेंगे। तो ये d x by d t, v is equal to d x by d t, इसको हम गणित की भाषा में ऐसे कहेंगे कि वेग समय का, सब वेग दूरी का समय के सापेक्ष अवकलन है। वेग तय की गई दूरी का समय के सापेक्ष अवकलन है। तो आपने देखा कि velocity is nothing but limit Delta t tends to zero d delta x by delta t, और जिसको हम d x by d t कहते हैं। अब आप इस ग्राफ को, अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो यहाँ पर t और यहाँ पर x, और मान लीजिए t is equal to zero पर वो ओरिजिन पर था, तो आप इसकी जो प्रवणता है, जो स्लोप है, ये dx और ये dt, इसकी जो प्रवणता, जो स्लोप है इस ग्राफ का, वो आपको यहाँ पर इस वस्तु का वेग बताएगा। ये आप जानते हैं, अच्छी तरह से पढ़ा है, यहाँ पर जस्ट मैं रिवाइज कर रहा हूँ। यहाँ पर सिर्फ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जैसे जैसे dt कम होता जाएगा, जैसे जैसे dt कम होता जाएगा तो ये ग्राफ इस तरीके का होता जाएगा, बहुत छोटा, और फिर आखिर में बहुत छोटा हो जाएगा। इस छोटे से टाइम में जो वेग मिलेगा वो आपका तात्क्षणिक वेग है और उस समय पर वो उस वस्तु का वेग कहते हैं। इस तरह से हम इसको आगे चलेंगे। तो दोस्तों, और आप अगर देखें तो ये एक्स टी ग्राफ है, और मान लीजिए मुझे इस ग्राफ इतने समय पर चली हुई दूरी मालूम करनी है, तो आप कैसे करते थे कि इस पैरेललोग्राम का आप या इस सम, इस चतुर्भुज का आप एरिया मालूम करते थे। तो ये जो एरिया है वो पूरे इसका आपको दूरी तय की गई दूरी बता देगा। इसी तरह से एक समान त्वरण से अगर अब आप ये त्वरण की बात, हम एक स्टेप ऊपर जा रहे हैं वेलोसिटी से त्वरण पर। त्वरण क्या था? वेग परिवर्तन की दर। मान लीजिए कोई वस्तु इस तरह से गति कर रही है कि उसकी जो चाल है, इसका जो वेग है वो नियत समय के हिसाब से बढ़ रहा है। यहाँ पर हम ये मानकर चलेंगे, अपनी कक्षा 11 के जितने भी मैकेनिक्स की प्रॉब्लम, यांत्रिकी की समस्याएं होंगी, वहाँ पर जो विचार करेंगे उनमें हम ये मानकर चलेंगे कि ये दर हमेशा समान रहती है, मतलब उसका त्वरण एक समान रहता है। त्वरण एक समान रहता है या इसको हम नियत नियत भी कहते हैं, कांस्टेंट एक्सेलरेशन या यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, एक समान त्वरण या नियत त्वरण। तात्पर्य उसका क्या है कि वेग परिवर्तन की दर समान है। मान लीजिए पहले चार सेकंड में किसी वस्तु की वेग 10 मीटर प्रति सेकंड से 20 मीटर प्रति सेकंड हो जाती है, तो अगले आठ, चार सेकंड में मतलब आठ सेकंड में उसका वेग 40 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, दूना हो जाएगा, दूना 10 सेकंड में दूना हो रहा है, चार सेकंड में दूना हो रहा है। तो इस हिसाब से आप एक समान त्वरण की अवधारणा को ले सकते हैं। और इस सबको करने के बाद आपको मालूम है कि जो इक्वेशन ऑफ मोशंस या गति के समीकरण है उनको हम इस तरह से लिख सकते हैं। वी आर अंतिम वेग, वी जीरो प्रारंभिक वेग, ए एक समान एक्सीलरेशन, एक समान त्वरण, नियत त्वरण, और टाइम टी, मतलब ये इक्वेशन क्या बता रही है आपको, वस्तु का टी समय के बाद वेग जबकि उसका प्रारंभिक वेग v zero रहा हो और उसका त्वरण a हो। अच्छा, इसी समय में तय की गई दूरी x है जो कि v zero t plus half A t square. इसको आप बहुत आसानी से अगर वी टी ग्राफ बनाएं तो बहुत आसानी से आप सिम आप बिल्कुल ज्यामिति के नियमों का उपयोग करें, आप पाएंगे कि आपको यही आंसर मिलेगा ग्राफिकल मेथड से। आप कर चुके हैं, आप इसको चाहें तो एक एक्सरसाइज की तरह से दोबारा से कर सकते हैं, आपकी पाठ्य पुस्तकों में दिया हुआ है। मैं यहाँ पर उसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन से और नहीं दूंगा। अब दोस्तों एक चीज़ तो आपको मैं अब ज़रूर आगाह कर दूं, वो ये कि किसी भी वस्तु की गति को एक्सप्लेन की व्याख्या करने के लिए, गति को समझाने के लिए ये ध्यान दीजिए कि ये दो इक्वेशन काफ़ी हैं, पर सामान्यतः सार बहुत सारी किताबों पुस्तकों में ये तीन इक्वेशन दी हैं, तीसरी इक्वेशन भी दी है। इस तीसरी इक्वेशन की कोई खास ज़रूरत नहीं है, इन दोनों इक्वेशन से ये इक्वेशन अपने आप निकल आएगी अगर आप निकालना चाहें। बहुत सारी पाठ्यपुस्तकों में ये तीन ही नहीं है, पांच इक्वेशंस हैं, आठ इक्वेशंस हैं, बहुत सारी इक्वेशंस दे सकते हैं। हमने तीन ही इक्वेशंस अपनी चॉइस के हिसाब से लिखे, अपने अपनी सुविधा के लिए लिखी हैं, अदरवाइज नहीं तो इसकी कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है कि तीन इक्वेशन हो। हम सारे गति के जितने भी समीकरण, गति की जितनी भी अवधारणा अवस्थाएं हैं, इन सबको हम दो समीकरणों से ही निकाल सकते हैं, बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। तीसरा हमने अपनी सुविधा के लिए लिखी है, तो इसलिए इसमें कोई ऐसा कोई सैक्रोसेंट चीज़ नहीं है कि तीनों इक्वेशंस होनी चाहिए। इसीलिए अब जो नई पुस्तकें हैं, पाठ्य पुस्तकें हैं, वो वहाँ पर गति के तीन समीकरण शब्द नहीं कहते हैं, वो सिर्फ गति के समीकरण शब्दों को कहते हैं। तीन समीकरण नहीं है, ये समीकरण इनफाइनाइट नंबर हो सकते हैं, पर मिनिमम दो चाहिए। ये दो समीकरण काफ़ी हैं। तो इन सब समीकरणों में आप ये देखें, इन सब समीकरणों में दोस्तों time t is equal to zero पर बिल्कुल शुरुआत में, प्रारंभ के समय में हर वस्तु की स्थिति को x is equal to zero माना गया है। और अगर हम उसकी स्थिति x is equal to zero ना होकर के x is equal to something x, x zero हो, तो यहाँ पर x की बजाय हम x minus x naught x zero लिखेंगे। ये सब अंतर आप पढ़ चुके हैं दोस्तों। मैं इसमें अब आपने ध्यान होगा, अब मैं एक अभी तक आपने एक विमीय गति मतलब एक सरल रेखा में पढ़ा, अब हम दो विमीय में जा रहे हैं। दो विमीय गति, द्विविमीय गति पर। द्विविमीय गति मतलब जो कि एक तल पर होगा, प्लेन में होगा, एक्स वाई। एक्स और वाई भी हमारी अपनी चॉइस है, इसमें कोई सैक्रोसेंसी नहीं है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। ये सारी की सारी चॉइस हमारी अपनी है। गणित के अध्यायों में आपने बहुत अच्छी तरह से पढ़ा होगा। और मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ आपके सुविधा के लिए, आप, मैं एक्स इधर लेता हूँ या वाई इधर लेता हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है, मैं एक्स इधर ले सकता हूँ, वाई इधर ले सकता हूँ। सिमिलरली मैं एक्स इधर ले सकता हूँ और वाई इधर ले सकता हूँ। बस जो हमारी अवधारणा है वो ये अवधारणा है कि दोनों के बीच में 90 डिग्री का कोण हो, दोनों एक दूसरे के लंबवत हों, ये हमारी अवधारणा है। इसमें भी कोई जरूरी सैक्रोसेंसी नहीं है। आप आगे आने वाले अध्यायों में, बारहवीं कक्षा के अध्यायों में पढ़ेंगे कि यही एक सिस्टम नहीं है, ये आयताकार कार्तीय प्रणाली कहलाती है, रेक्टेंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। ये कोई ज़रूरी नहीं है, मैं इस पर अभी और जोड़ दूंगा थोड़ा सा बाद में, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यही इसी विधि से आपको चलना है, आप दूसरी विधियों से भी चल सकते हैं। Spherical coordinate system, polar coordinate system, cylindrical coordinate system, इस तरह के अलग अलग कार्तीय प्रणालियां हैं। आप जिन प्रणालियां हैं, इन प्रणालियों के बारे में आप आगे देखेंगे। कोई नियत चीज़ नहीं है। पहले अध्याय में मैंने बताया था आपको कि भौतिकी के जो नियम हैं वो समय के हिसाब से बदल सकते हैं। Physics is dynamic, the whole science is dynamic. इन सब चीज़ों की मैंने बहुत व्याख्या की थी। कोई बात नहीं, दोबारा से समझ लीजिए। विज्ञान का कोई भी नियम अचर नहीं है। अचर नहीं है मतलब वो सब नियम बदल सकते हैं, बदले हैं। उन सब के बारे में एक लाइन में मैं आपको उत्तर दूं कि आज से 200 साल पहले हम द्रव्यमान को अचर मानते थे, आज द्रव्यमान को हम अचर नहीं मानते हैं। हम सब जानते हैं कि द्रव्यमान ऊर्जा में परिवर्तित होता है। उदाहरण के तौर पर एटम बम, जितने भी न्यूक्लियर पावर्स हैं, न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, सब में द्रव्यमान ऊर्जा में परिवर्तित हो रहा है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, इसको ध्यान रखिए। यही एक विज्ञान की खूबसूरती है कि इसमें नियम बदलते हैं और आपके पास बहुत स्कोप है इसमें आगे रिसर्च करने का। आप इसमें बहुत कैरियर बना सकते हैं दोस्तों। तो आप ये भौतिकी का बहुत ही अवधारणा मूल नियम है कि कुछ भी चीज़ अचर नहीं है, सब चीज़ें चर है, बदल सकती हैं, समय के हिसाब से बदल सकती हैं। अब आप ये देखिए, दो विमीय गति को हम एक तल में मानते हैं, जिसका कि हम इस, इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। दो विमीय, तीन विमीय है, एक्स वाई जेड आपने पढ़ा होगा, X axis, Y axis, Z axis, तीन एक्सिस है, ये त्रिविमीय हुआ। तो द्विविमीय जो संस्करण है वो एक तल को बताते हैं, त्रिविमीय जो है वो स्थान को, स्पेस को बताते हैं, पूरी स्पेस को, स्पेस को आपको बताएंगे, पूरे के पूरे दिक् स्थान को, हिंदी में उसको दिक् स्थान कहते हैं, स्पेस को। मैं अंग्रेजी का भी शब्द साथ साथ कहीं कहीं बोलूँगा आपको, जिससे कि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। कोई बात नहीं दोस्तों। तो गति का वर्णन करने के लिए अब यहाँ पर एक एक रेखा में तो गति हो नहीं रही है, अब अलग अलग रेखाओं में गति हो रही है। अब मान लीजिए गति या एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर, हमको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाना है तो अब गति इस दिशा में हो रही है या इस दिशा में हो रही है। पहले तो हम एक, जब एक विमीय दिशा को हम कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे, तो बड़ा आसानी से प्लस और माइनस कर लेते थे, लेकिन अब कोई गति इधर भी हो सकती है, कोई गति इधर भी हो सकती है, कोई गति इधर भी हो सकती है। अब क्या करें, अब तो प्लस माइनस से काम होगा नहीं, अब तो कुछ और करना पड़ेगा। तो अब इस कुछ और करने के लिए हमें कुछ राशियों की जरूरत होती है, जिन राशियों को कि हम अब सदिश राशियां कहते हैं, हिंदी अंग्रेजी में उसको वेक्टर कहते हैं। अब वेक्टर और स्केलर, स्केलर मतलब अदिश। अभी तक हमने कोई अदिश राशियों की बात की थी, दिशा की बात नहीं करते थे। अब हमें जब एक तल में या एक स्पेस में, दिक स्थान में बात करेंगे तो हमें उनकी दिशाओं की बात भी करनी होगी, जरूरी है। तो वो भौतिक राशियां जिनमें कि हमें दिशा की भी जरूरत पड़ती है, उनको हम सदिश राशियां कहते हैं। नाम से आप क्लियर है, सदिश राशियां कहते हैं। जिनमें दशा की जरूरत नहीं पड़ती उनको अदिश राशियां कहते हैं या स्केलर क्वांटिटीज कहते हैं। दोस्तों खाली यही अंतर नहीं है दोनों में, सदिश और अदिश में। आप बहुत सारे जगह पर देखते होंगे कि यह इसी तरह का कुछ लिखा होता है कि सदिश राशियां वो हैं जिनको की व्याख्या करने के लिए आपको उसका परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, और अदिश राशियां वो हैं जिनकी की व्याख्या सिर्फ उनके परिमाण से की जा सकती है। ये बात थोड़ी अधूरी है दोस्तों। अभी आप देखेंगे कि जैसे विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट आप कोई भी सर्किट लीजिए, एक तार इधर जा रहा है, एक तार इधर जा रहा है, मान लीजिए इसमें धारा I one है, इसमें धारा आई टू है, और दोनों मिलके एक धारा, एक तार और जा रहा है, और इसमें धारा आई होगी जिसका कि मान I one plus I two होगा। आप जानते हैं ना, इस सबको किया है आपने, खूब किया है। सर्किट में कैसे भी कर, कर दीजिए, इलेक्ट्रिक सर्किट कक्षा दस में, कक्षा आठ में बनाए हैं आपने, आपने देखा है कुछ अंतर नहीं पड़ता, तार को कैसे भी लगा दें, तो एक्सपेरिमेंट भी किए हैं, आगे भी करेंगे, कोई बात नहीं। लेकिन यहाँ पर देखिए धारा की दिशा भी है, धारा की दिशा भी है और धारा का परिमाण भी है I one I to. तो क्या ये वेक्टर राशि हो गए? नहीं। वेक्टर राशि कैसे होगी, कौन सी राशियां होंगी? देखिए मैं आपसे कहूं कि आप दस कदम नॉर्थ में चले, फिर इसके बाद दस कदम ईस्ट में चले, ठीक है, दस कदम नॉर्थ में चले और दस कदम ईस्ट में चले। नॉर्थ दस कदम आप उत्तर दिशा में चले और उसके बाद दस कदम पूर्व दिशा में चले, दस दस कदम।
दस मीटर भी हो सकते हैं। तो अब आप तय की गई दूरी कितनी हुई? तय की गई दूरी 20 कदम या 20 मीटर हुई, ठीक है। लेकिन आप इसका स्थान देखिए, कितना विस्थापन कितना हुआ, यहाँ से यहाँ तक जो न्यूनतम दूरी है दोनों के बीच में वो ये हुई। अब आप पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करते हुए यहाँ पर निकाल देंगे मुझे टेन अंडर रूट टू, ये पाइथागोरस थ्योरम है, इतने मीटर्स। तो ये इन दोनों का साधारण बीजगणीय योग तो नहीं है, तो साधारण बीजगणीय योग तो नहीं है यहाँ पर। तो आपने देखा कि यहाँ पर ये दिशा का अंतर पड़ गया। तो वेक्टर राशियां या सदिश राशियां वो राशियां हैं जिसमें कि उसका परिमाण भी है, उसकी दिशा भी है, लेकिन वो एक स्पेशल लॉ, एक खास नियम, इन सदिशों राशियों के योग का एक खास नियम जिसको कि हम सदिशों का योगीय नियम कहते हैं, वेक्टर एडिशन ऑफ क्वांटिटीज, उसका पालन करते हैं। तो सदिशों के लिए दोस्तों आप ध्यान रखिए, गांठ बांध लीजिए। मैं यहाँ पर इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि अक्सर इस बिंदु पर हम लोग गलती कर जाते हैं। एक बार फिर से मैं इसको थोड़ा सा बता रहा हूँ। अदिश राशियां वो हैं या स्केलर क्वांटिटीज वो हैं जिसकी व्याख्या करने के लिए सिर्फ उनके परिमाण की आवश्यकता है। जैसे मैंने आज 10 किलोमीटर की दूरी तय की, 10 किलोमीटर की दूरी तय की है ना, दूरी एक अदिश राशि है, कुल दूरी 10 मीटर, 10 किलोमीटर चला मैं, तो इसमें किसी और चीज़ को बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि आज मैंने 10 किलोमीटर विस्थापन किया, तो तुरंत सवाल आएगा किस दिशा में किया। मान लीजिए आप अपने घर से, आपके घर से एक तरफ आपके एक दोस्त ए का घर है, फिर दूसरी तरफ दोस्त बी का घर है, और दोनों का घर आपके घर से मान लीजिए 500 मीटर दूरी पर है, सिर्फ पाँच पाँच सौ मीटर की दूरी पर है। अब आप ये कहेंगे कि मैं 500 मीटर की दूरी तय की, मैंने सिर्फ 500 मीटर की दूरी तय की, तो इसमें ये बात नहीं बनेगी कि आप अपने दोस्त ए के पास गए थे या अपने दोस्त बी के पास गए थे। तो आपको बताना पड़ेगा कि ए दोस्त ए के घर की ओर मैंने 500 मीटर दूरी तय की या बी के घर की ओर मैंने 500 मीटर दूरी की तय की।
आप समझ रहे हैं सदिश और अदिश राशियों में अंतर? तो सदिश और अदिश राशियों में यहाँ फर्क है। तो और सदिश राशियां वो हैं जिसको की व्याख्या करने के लिए उनका परिमाण भी चाहिए और उनका दिशा भी चाहिए और साथ साथ उनका योग एक ऐसे लॉ से गवर्न होता है जिसको कि हम वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन या सदिश राशियों का जोड़, सदिश राशियों का योग कहते हैं। उस सदिश राशियों के योग के नियम को फॉलो करते हैं। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर कि इनका जो बीजगणित है वो थोड़ा भिन्न है। तो यहाँ पर ये जो सदिश राशियों में जो बीजगणित है, जो उनका जोड़ना है, घटाना है, वो साधारण बीजगणित के नियमों के हिसाब से अनुसार नहीं है। तो यहाँ पर एक इस एक अलग बीजगणित की जरूरत होती है जिसको कि हम सदिश बीजगणित या वेक्टर अलजेब्रा कहते हैं। अब आगे आने वाले एपिसोड में मैं आपसे चर्चा करूंगा कि ये जो सदिश राशियां हैं इनका वास्तविक संख्याओं से गुणा कैसे होता है, इनका आपस में जोड़ कैसे होता है, ये आपस में कैसे घटते घटाई होती है, घटते हैं। और अध्याय छः में हम बात करेंगे कि इनका आपस में गुणनफल कैसे होता है, है ना, इसके गुणनफल के कितने प्रकार होते हैं। तो आज के इस एपिसोड में मैं यहीं पर ही इस एपिसोड को बंद कर रहा हूं और अगले एपिसोड में मैं सदिशीय बीजगणित के बारे में और चर्चा करूंगा। दोस्तों, जब तक आपसे उम्मीद है कि आप इसको थोड़ा रिवाइज़ कीजिएगा, थोड़ा सा इसको इन सब चीज़ों को दोहराइएगा, तो आगे आपको पढ़ने में बड़ा मज़ा आएगा। ये बहुत मज़ेदार सब विषय है, ये बहुत की वैसे भी बहुत मज़ेदार विषय है और यांत्रिकी और अच्छा विषय है। धन्यवाद दोस्तों।